नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के इस लेक्चर में हम लोग आपातकालीन उपबंध के बारे में जो है चर्चा कर रहे हैं। और वर्तमान समय में आपको जानकारी है कि पीईटी का एक विशेष कक्षा कार्यक्रम प्रारंभ हुआ है और इसके साथ साथ में ये टॉपिक यदि देखा जाए तो आईएएस, पीसीएस, समीक्षा अधिकारी और लोअर तथा यूपीएसआई के लिए समान रूप से उपयोगी है। तो इन सभी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए ये लेक्चर आप लोगों के लिए प्रस्तुत किया जा रहा है, जिससे कि इस टॉपिक के बारे में आपको विभिन्न प्रकार के सवालों के संदर्भ में जो एक समझ विकसित हो सके, जिससे कि इससे संबंधित सवालों को परीक्षा में हल करने में आप लोगों को मदद मिल सके। तो आइए एक एक करके हम इन सवालों को हल करने का जो प्रयास करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्य की रक्षा करे। तो आर्टिकल 356 तो राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता है, तो अनुच्छेद 355 इसका जो है सही उत्तर है, क्योंकि तीन सौ बावन और 360 ये जो है राष्ट्रीय आपातकाल और वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। तो अनुच्छेद इस सवाल का जो सही जवाब होगा वो विकल्प ए है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि भारत का राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है यदि खतरा है। बाहरी आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह, आंतरिक अशांति शब्द को चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से हटा दिया गया, सांप्रदायिक संघर्ष है नहीं। तो एक और तीन यानी कि विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर है, जिसमें कहा गया है कि युद्ध, बाहरी आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में जो है राष्ट्रीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा उस स्थिति में किया जाएगा जब कैबिनेट लिखित रूप में जो है इस बात के लिए जो है परामर्श राष्ट्रपति को दे। क्योंकि चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से कई परिवर्तन कर दिया गया है और उन परिवर्तनों में से एक परिवर्तन यह है कि आंतरिक अशांति शब्द को यहाँ से हटा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने का आधार निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? युद्ध है, बाह्य आक्रमण है, सशस्त्र विद्रोह है। यही जो है विकल्प संख्या सी इसमें नहीं है और जो नहीं है वही इसका जो है सही उत्तर होगा, यानी कि विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के अंतर्गत आपात की उद्घोषणा का आधार नहीं हो सकता है? युद्ध तो है ही, बाहरी आक्रमण है ही, सशस्त्र विद्रोह है ही, आंतरिक अशांति नहीं। और जो नहीं है, चूंकि यहाँ पे नहीं प्रश्न पूछा गया है, तो जो नहीं है वही इसका सही उत्तर होगा। यहाँ पर आप लोगों को ये ध्यान में रखना आवश्यक है कि एग्जाम हॉल में जब आप बैठते हैं तो आप प्रश्न को बहुत ही सावधानी से पढ़ें, क्योंकि आपके प्रश्न का लापरवाही से पढ़ना आपके उस प्रश्न के उत्तर को गलत कर सकता है, जहाँ जो कि आपके एक एक सवाल आपके जो है रिजल्ट में आपकी स्थिति का निर्धारण करते हैं। तो ऐसी स्थिति में है या नहीं है, इन दोनों के संदर्भ में अपने प्रश्न का जो है व्याख्या आप बहुत ही बेहतर ढंग से करने का प्रयास कीजिए, ताकि एक भी सवाल परीक्षा में गलत ना हो सके। क्योंकि आपका तैयारी जो है, आपकी जो एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए तैयारी है वो तो है ही, बाकी दस प्रतिशत आपका एग्जामिनेशन हॉल में शारीरिक और मानसिक रूप से संतुष्टि और उस दौरान आपके प्रश्नों के हल करने के तरीके, ये सारी चीज़ें भी जो है आपके उत्तर को बढ़ा सकती हैं, प्रश्नों के उत्तर को बढ़ा सकती हैं। इसलिए ये भी जो है ध्यान में रखना आपके लिए जो ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, यानी कि विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकते हैं। अब यहाँ सकते हैं मतलब जो सही होगा वही उसका आधार होगा। बट हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाह्य आक्रमण के आधार पर, युद्ध, ये तो तीनों ही सही हैं। और चौथा विकल्प है उपयुक्त वर्णित सभी कारणों के आधार पर, तो चूंकि इसी में सभी समाहित हो जा रहे हैं इसलिए यही इसका एग्जैक्ट आंसर होगा, यानी कि विकल्प संख्या डी इसका जो है सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि किस अनुच्छेद के अनुसार किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत और तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राज्य आपातकाल या कि राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता, जिसे कि राष्ट्रपति शासन के नाम से भी जाना जाता है, और अनुच्छेद तीन सौ साठ के अंतर्गत वित्तीय आपातकाल की घोषणा, जिसके संदर्भ में आपको जानकारी है कि आज तक भारत में कभी भी इस तरीके से कोई घोषणा नहीं किया गया है। तो ये जो है इसका सही आंसर होगा विकल्प संख्या ए। अगले सवाल पर हम लोग बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं? बाह्य आक्रमण, आंतरिक अशांति नहीं है, राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता, आर्थिक संकट। अब इसमें प्रश्न पूछा किन परिस्थितियों में राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा, यहाँ पर राष्ट्रीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल या इस तरीके से किसी शब्द का प्रयोग नहीं किया गया, तो तीनों आ सकते हैं। बस केवल ये देखना है कि उन तीनों में कौन नहीं आता। तो आंतरिक अशांति नहीं है, यानी कि एक, तीन और चार, विकल्प संख्या बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात की घोषणा निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में की जा सकती है? संवैधानिक तंत्र की विफलता, आक्रमण, आंतरिक अशांति, युद्ध, बाहरी आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह। विकल्प संख्या डी में अगर देखा जाए तो सभी परिस्थितियों को सम्मिलित करने का एक प्रयास किया गया है, इसलिए विकल्प संख्या डी इसका राइट आंसर होगा।
अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस संविधान अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मूल अधिकारों के कार्यान्वयन को स्थगित कर सकते हैं। अब ये देखना होगा कि आर्टिकल जब तीन सौ बावन के अंतर्गत राष्ट्रीय आपात की घोषणा होती है तो अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के अंतर्गत जो है सभी प्रकार के मौलिक अधिकार, जिसमें बीस और इक्कीस सम्मिलित नहीं है, उसके अलावा राष्ट्रपति को ये अधिकार होता है कि वो कर सकते हैं, मौलिक अधिकारों को निलंबित कर सकते हैं, लेकिन ये व्यवस्था तीन सौ उनसठ के अंतर्गत होती है। और उन्नीस के अंतर्गत जो मौलिक अधिकार हैं वो स्वतः अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के अंतर्गत जो स्थगित हो जाते हैं। तो यहाँ पे तीन प्रकार की स्थिति बनती है। एक तो यह है कि जब राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा होती है तो अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत दी गए मौलिक अधिकार की अंतर्गत स्वतंत्रता का जो अधिकार है वो स्वतः जो है स्थगित हो जाता है, निलंबित हो जाता है। और तीन सौ उनसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि उन्नीस के अलावा लेकिन बीस और इक्कीस को छोड़कर, जैसा कि प्रश्न में ही यहाँ पे उल्लिखित है, बीस और इक्कीस को छोड़ करके बाकी सभी जो अनुच्छेदों को तीन सौ उनसठ के अंतर्गत स्थगित किया जा सकता है। अगले सवाल है कि भारत के राष्ट्रपति निलंबित करने की शक्ति है। अब यह सवाल कुछ इस तरीके का है कि यद्यपि ये विवाद की स्थिति उत्पन्न करता है, फिर भी हम अपने आ, समझ के दायरे में इसको विश्लेषित करने का प्रयास करेंगे। मौलिक अधिकारों को, अब भाई मौलिक अधिकारों को अगर देखा जाएगा तो इसमें सारे मौलिक अधिकार, तो ये विकल्प ऑटोमेटिक जो है वो गलत प्रतीत होता है प्रथम दृष्टया। यद्यपि यहाँ पर पूछा कि भारत के राष्ट्रपति को निलंबित करने की शक्ति प्राप्त है, तो मौलिक अधिकारों को तो है, लेकिन अब बीस इक्कीस है नहीं, तो इसलिए सभी को तो शामिल नहीं किया जाए। अब इक्कीस ये भी नहीं है, ये भी गलत होगा विकल्प। उन्नीस जो है स्वतः हो जाता है, तो ये भी नहीं होगा, इसको करने की जरूरत नहीं है। अब इक्कीस ए, यही विकल्प संख्या सी बचता है, क्योंकि बीस और इक्कीस में इक्कीस ए नहीं कहा गया है, तो विकल्प संख्या सी यहाँ पे सही उत्तर हो सकता है और यही केवल एकमात्र आंशिक रूप से सही प्रतीत हो रहा है। लेकिन ऐसे ही सवाल परीक्षा में विवाद की स्थिति को भी उत्पन्न करते हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि मौलिक अधिकारों से जुड़े निम्नलिखित अनुच्छेदों के युग्मों में से कौन एक भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के अंतर्गत आपात स्थिति लागू करने के दौरान निलंबित नहीं हो सकता है। तो तीन सौ उनसठ में आपात की स्थिति लागू होने के दौरान बीस और इक्कीस नहीं हो सकता, ये तो बार कई परीक्षा में पूछा गया। एक्चुअली यहाँ पर क्वेश्चनों को इसलिए जो है क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, इस पर एक्सरसाइज कर रहे हैं कि बहुआयामी विषयों के संदर्भ में बहुआयामी तरीकों से जो सवाल की संभावना बनती है उस पर आपकी स्थिति स्पष्ट हो सके। जब काफ़ी कुछ चीज़ें जब हम लोग इसका अध्ययन कर रहे थे तो आपको जानकारी हो चुकी है, लेकिन फिर भी इसको हम इसलिए यहाँ पर कवर करने का प्रयास कर रहे हैं जिससे कि सवाल किसी भी स्थिति में गलत ना होने पाए। तो आगे आगे के क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता है। निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता? तो ये तो 20 और 21 है ही, जो कि पहले ही क्वेश्चन की तरह से है। पीसीएस 2015 में और पीसीएस 2019 ये दोनों ही बार ये सवाल पूछे जा चुके हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि लगभग परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए इसको हम लोग यहाँ पर कवर कर रहे हैं। अगला सवाल है कि प्राय किसकी सलाह पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो आपको ये जानकारी होना चाहिए कि राज्यपाल की जो स्थिति है वो मूलतः दो रूपों में, राज्य में संवैधानिक प्रधान के रूप में और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वो जो है केंद्र के जो है प्रतिनिधि के रूप में काम करता है, यानी कि इसकी जो है द्विआयामी जो है एक भूमिका होती है और उन्हीं भूमिकाओं में से एक भूमिका केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में होती है, जो कि यहाँ से सूचनाएं देता है कि किस तरीके से राज्य का शासन संचालन हो रहा है, क्या यह जो है संवैधानिक व्यवस्थाओं के अनुरूप चल रहा है या नहीं। तो इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए इस तरीके की व्यवस्था पर सूचना देते हैं और इन्हीं की सूचना पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में राज्यपाल शासन के अधिरोपण का प्रावधान नहीं है? निम्नलिखित में से किस राज्य में राज्यपाल शासन के अधिरोपण का प्रावधान नहीं है? तो यहाँ पर ये देखना है कि ये सवाल कुछ इस तरीके से है जिसमें विवाद की स्थिति है, लेकिन हमें यहाँ पर ये ध्यान में रखना है कि मूलतः जो है जो व्याख्या है कि किन राज्यों में जो है प्रावधान नहीं किया, जैसे मणिपुर, मणिपुर में मिजोरम और मेघालय। तो यहाँ पर एक सूत्र बन जाता है मम्मी मी, यानी कि मणिपुर, मेघालय और मिजोरम में अधिरोपण नहीं है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने उत्तर पत्रक में इस प्रश्न को मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। तो एक अलग विषय है कि उसने बाहर कर दिया या नहीं कर दिया, लेकिन हमें ये जानकारी होना आवश्यक है कि कहाँ पे नहीं है, ताकि आगे के सवाल, आगे के परीक्षा में जो सवाल पूछे जाएं कम से कम हम वहाँ पर इस सवाल का सही जो है जवाब देने में सक्षम हो सकें। अगला सवाल है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? तो अनुच्छेद 356 के अंतर्गत है राष्ट्रपति शासन, जिसे राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता भी कहा जाता है। अगला सवाल हम लोग देखेंगे कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता एक वस्तुनिष्ठ यथार्थ है। अब वस्तुनिष्ठ यथार्थ का मतलब यह है कि वह स्थिति के बारे में बता रहा है। सामान्यतः जब लोकतंत्र परिपक्व नहीं होता है तो अलग अलग क्षेत्रीय दलें वहाँ पर जो काम करती हैं और उन दलों में किसी भी दल को जब स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होता है तो एन के एन प्रकार किसी भी पार्टी के द्वारा वहाँ पर सरकार बना लिया जाता है। लेकिन क्योंकि जब चुनाव पूर्व गठबंधन नहीं होता है तो चुनाव के बाद का गठबंधन पूरी तरीके से अवसरवादी होता है और कई बार बाद के जो वर्षों में वहाँ पे अपने हित टकराव के कारण से जो विरोध होता है वहाँ पर संवैधानिक तंत्र की विफलता जैसी स्थिति उत्पन्न होती है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो ये सही प्रतीत होता है। इस अनुच्छेद के अंतर्गत की गई उद्घोषणा उच्चतम न्यायालय द्वारा पुनरावलोकन के अंतर्गत तो मुंबई बनाम भारत संघ के मामले में ये चीज़ भी बताया गया है कि न्यायिक पुनरावलोकन तीन सौ छप्पन का न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है। तो यहाँ पर यह भी स्थिति जो है संपन्न होती है। अगला हम वाक्य देखते हैं कि इस उद्घोषणा के साथ ही राज्य विधानसभा भंग की जा सकती है। ये नहीं है, उद्घोषणा दो माह के भीतर, ये सही है। यहाँ पर यह ध्यान में रखना है कि जब उद्घोषणा होता है तो चूंकि इस तरीके से जो भी उद्घोषणाएं होती हैं उसमें ये माना जा सकता है कि वो किसी पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर के किया जाए, लेकिन जब संसद के द्वारा उसे जो है अनुमोदित कर दिया जाता है दो माह के अंतर्गत, जैसा कि इसमें व्याख्यायित भी किया गया है, अगर इस तरीके की कोई बात कर दी जाती है तो निश्चित तौर पर उस स्थिति में इसका उद्घोषणा या उसका जो है विधानसभा भंग हो जाती है। लेकिन इसकी उद्घोषणा के साथ ही नहीं है, तो इसमें तीन जो है वाक्य गलत है, वन थ्री वन टू और फोर, वन टू और फोर, विकल्प संख्या ए यहाँ पर जो है सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि संकट द्वारा संकट काल में राष्ट्रपति द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन संसद के द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि में के अंतरालों पे होना। अब संसद के द्वारा संकट काल का उद्घोषण, अगर वहाँ पे राष्ट्रीय आपात की स्थिति है तो एक माह में, और इसी तरीके से राज्य आपातकाल या वित्तीय आपातकाल है तो वहाँ पे दो माह के अंतर्गत इस तरीके की बातें कही गई हैं। तो हमें यह ध्यान में रखना होगा कि संकट काल में अनुमोदन की जो स्थिति है वो राष्ट्रीय आपातकाल के संदर्भ में देखा जाए तो एक वर्ष होता है। अगला सवाल है कि आपातकाल की घोषणा को स्वीकृति हेतु संसद के समक्ष रखा जाना चाहिए एक माह के अंदर, जैसा कि अभी हम लोगों ने देख लिया।
अब अगला क्वेश्चन है कि किसने कहा था कि राष्ट्रपति का आपातकाल संविधान के साथ एक धोखा है? के एम नाम्बियार के द्वारा ये बात जो कही गई थी। प्रश्न स्पेशल मेन एग्जाम 2004 पीसीएस में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि राष्ट्रपति के लिए जो है आपातकाल की व्यवस्था संविधान के साथ एक धोखा है। यद्यपि लोकतांत्रिक देशों में इस तरीके की व्यवस्थाएं नहीं की गई, लेकिन भारत में राष्ट्र की एकता, अखंडता, प्रशासनिक एकरूपता, संकट के समय किसी भी प्रकार की विशेष स्थिति से निपटने के लिए इस तरीके की व्यवस्थाएं की गई हैं। यद्यपि इसमें काफ़ी कुछ नियंत्रण की भी व्यवस्थाएं हैं और राष्ट्रपति इसमें पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो निरंकुश होकर के कार्य नहीं कर सकता है। आगे के क्वेश्चन पर हम लोग बढ़ेंगे कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 360 के अधीन वित्तीय आपात से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान के अनुच्छेद 360 वित्तीय आपात की घोषणा दो माह की समाप्ति पर जो है अगर परिवर्तन में नहीं रहेगा यदि उस अवधि में की समाप्ति से पहले संसद द्वारा उन संकल्पों का अनुमोदन नहीं किया जाता। एकदम सही। अगला है, यदि वित्तीय आपात परिवर्तन में हो तो भारत का राष्ट्रपति संघ के कार्यकलाप के संबंध में सेवा करने वाले सभी या किसी वर्ग के व्यक्तियों जिसमें उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नहीं आते हैं वेतन भत्तों को कमी करने से निर्देश दे सकता है। ये वाक्य गलत है क्योंकि यहाँ पे न्यायाधीशों को भी सम्मिलित किया जा सकता है। हाँ, जब कोई इमरजेंसी लागू होती है तो वहाँ पर व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार के प्रतिबंध में रखा जाता है, लेकिन न्यायालय की शक्तियाँ वहाँ पे नहीं जो है सीमित की जा सकती। लेकिन जब वित्तीय आपातकाल होगा तो वहाँ पर वेतन के संदर्भ में इनके भी वेतन में कमी कटौती की जा सकती है, क्योंकि राष्ट्र जो है किसी भी व्यक्ति से ऊपर आता है और यहाँ पर भी न्यायाधीशों से भी ऊपर होगा, क्योंकि यहाँ पर किसी के न्याय का सवाल नहीं बल्कि देश के अस्तित्व का जो है प्रश्न आता है। तो ऐसी स्थिति में न्यायाधीशों का भी वेतन यहाँ कटौती किया जा सकता है, चूँकि इसमें नहीं लिखा है इसलिए वाक्य ये गलत है और वाक्य संख्या केवल एक यानी कि विकल्प संख्या ए यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उपयोग अभी तक नहीं किया गया। भाई वित्तीय आपातकाल की घोषणा कभी की नहीं गई और वित्तीय आपातकाल की घोषणा अनुच्छेद 360 में किया गया है, तो निश्चित तौर पर इसका उत्तर डी ही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा अब तक कितनी बार की गई है, तो वित्तीय आपातकाल की घोषणा अभी तक कभी नहीं की गई है, यानी कि विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई, तो इसमें आपको जानकारी होना चाहिए कि तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ में राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन और तीन में तीसरे यानी कि तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल की घोषणा।
तो इसलिए यहाँ पर विकल्प संख्या बी जो कि तीन के रूप में है वही सही उत्तर होगा। राष्ट्रपति शासन अधिकतम लगाया जा सकता है, ये सवाल भी महत्वपूर्ण है, तीन वर्ष के लिए है। यद्यपि राष्ट्रपति शासन लागू होने की स्थिति में छः माह में चुनाव करवाना आवश्यक होगा, लेकिन यदि छः महीने में चुनाव नहीं कराया जाता है तो इसे प्रत्येक दशा में एक वर्ष में चुनाव करवाना ही करवाना होगा और एक वर्ष से आगे तभी बढ़ाया जा सकता है जब निर्वाचन आयोग इस बात को स्पष्ट कर देता है कि वहाँ पर निर्वाचन करवाना संभव नहीं है या भारत के किसी भी भाग में जो है वो वहाँ पे राष्ट्रीय आपातकाल पहले से घोषित हो। तो कहने का मतलब सामान्यतः तो छः माह के लिए होगा, लेकिन अधिकतम ये जो देखिए छः माह के लिए होता है, लेकिन अधिकतम तीन वर्ष के लिए हो सकता है, परंतु एक वर्ष से आगे प्रवृत्ति करने का कोई भी संकल्प संसद द्वारा तभी पारित किया जाएगा जब कहीं पर या तो इमरजेंसी हो या तो निर्वाचन आयोग ये बता दे कि राज्य में निर्वाचन करवाना संभव नहीं है। तो तीन स्थितियां बनती हैं, सामान्यतः छः माह और अधिकतम जो है किसी भी स्थिति में एक वर्ष में करवाना ही होगा, और एक वर्ष के बाद तब तभी रोका जा सकता है जब कि दो कंडीशन हो। एक, एक तो कि देश के किसी भी भाग में पहले से ही जो है राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत जो प्रवृत्त हो, या निर्वाचन आयोग बता दे कि देश की ऐसी स्थिति है जबकि जिसमें कि चुनाव करवाना संभव ही नहीं है। ये दो स्थितियां हैं कि उसमें तीन वर्ष तक बढ़ाया जा सकता और फिर भी संभव नहीं होता तो उस वक्त जो है यहाँ पर इमरजेंसी लागू करना पड़ सकता है। मतलब कि वहाँ पे तीन वर्ष से ज़्यादा बढ़ाने के लिए संविधान में संशोधन ही करना पड़ेगा। तीन वर्ष के बाद किसी भी दशा में इसे बढ़ाया नहीं जा सकता, ऐसी स्थिति की कोई कल्पना नहीं की गई है। लेकिन यदि कभी आ भी जाता है तो उसमें संविधान में संशोधन ही करना पड़ेगा। उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में जो है पंजाब में जो इस तरीके की स्थिति लागू की गई थी। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम कहाँ पे लागू किया गया था। तो इस सवाल को हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले जो है पेप्सू में लागू किया गया था। सबसे पहले जो है पेप्सू में लागू किया गया था। इसका फुल फॉर्म जो है पेप्सू है, ये है, यानी कि Patiala Patiala and East Punjab State Union, P E P S U, Patiala and East Punjab State Union में पेप्सू में सबसे पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। प्रश्न पूछा भी गया है कई बार अन्य परीक्षाओं में, पीसीएस में भी पूछा गया है, बीएड एंट्रेंस में भी पूछा गया है। इसी तरीके से कई अन्य वनडे एग्जाम में भी सवाल पूछा गया है, तो आपके एग्जाम में भी ये सवाल पूछा जा सकता है, इसलिए इसको ध्यान में रखना आवश्यक है। अगले क्वेश्चन, आपातकाल में किसी राज्य की विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है, तो संसद के द्वारा इस तरीके की बातें कही गई हैं और कि विधानसभा की अवधि एक वर्ष में एक बार में एक वर्ष के लिए ही बढ़ाई जा सकती है, किंतु आपात उद्घोषणा के परिवर्तन की स्थिति न रह जाने पर छः माह से इसे अधिक जो है नहीं बढ़ाया जा सकता है। तो ये जो है क्वेश्चन थे आपातकाल के संदर्भ में, जो कि भारतीय संविधान एवं राज व्यवस्था का एक लोकप्रिय टॉपिक है।
तो आज के इस लेक्चर में हम लोगों ने आपातकाल के संदर्भ में जो भी बहुआयामी सवाल, चाहे वो मौलिक अधिकार को लेकर के हो या कार्यकाल को लेकर के हो या संबंधों में जो भी केंद्र राज्य के संबंधों पे प्रभाव पड़ते हैं या किसी भी कर्मचारी के वेतन इत्यादि में जो है परिवर्तन होते हैं, से संबंधित विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए सवालों को यहाँ पे हल करने का प्रयास किया और ये देखा कि किस तरीके से प्रश्न पूछे गए हैं और ऐसे सवालों को यहाँ पे सम्मिलित करने और संकलित करने और आपके लिए व्याख्या करने की स्थिति केवल इसीलिए उत्पन्न की गई है कि ताकि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए सवालों के संदर्भ में उसके कठिनाई के स्तर और गहराई से आपको परिचित कराया जा सके, एक आत्मविश्वास को पैदा किया जा सके और आने वाले समय में इससे संबंधित सवालों को परीक्षा में हल करने में आप लोगों को सक्षम बनाया जा सके। तो निश्चित तौर पर यह टॉपिक बहुत ही लोकप्रिय है और आपके परीक्षा के लिहाज से भी और जानकारी दोनों ही के लिहाज से ये जो है महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो आप लोग जो भी अभी तक चैनल पर नए आए हों वो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो है समय में वीडियो जो भी अपलोड किए जाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके और ये सवाल आप लोगों की तरफ से ना आ सके कि अमुक वीडियो हमको नहीं प्राप्त हुआ, जैसा कि मेल के माध्यम से कई स्टूडेंट के द्वारा जो है बताया गया है। तो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करके आगे आप अपनी तैयारी को इसी तरीके की वीडियो के साथ जो है करते रहिए। और आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक और वीडियो के साथ हम आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।